Welcome to Pro Tips. Please like, share and subscribe.
तो ये हो गए कुछ बेहतरीन पिक्स आपके लिए। अब आगे बढ़ने का समय है और आज तो कई सारे नंबर्स पे हमें रिएक्ट करना है, ढेरों इंपॉर्टेंट स्टॉक्स इन न्यूज पे बातचीत करनी है, कई सारी इंपॉर्टेंट ब्रोकरेजेस आई हैं उन पे फोकस करना है। तो शुरुआत कर देते हैं हर्षदा के साथ स्टूडियो में मौजूद। और कल बाजार बंद होने के बाद कल निफ्टी के एक ही कंपनी के नंबर आने थे, वैसे आज भी ऐसी ही तस्वीर है, जो नंबर आना था वो है ITC का। हर्षदा, बहुत बढ़िया स्टॉक, जब मार्केट ठंडा पड़ रहा था ITC अपनी मस्त मौला चाल में था, नंबर्स डिलीवर कर पाए क्या?
जी हाँ, डेफिनेटली आशीष, एक अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिला है मुनाफे और रेवेन्यू के फ्रंट पर।
अरे वाह, हाँ
इनफैक्ट हर पैरामीटर पर आप देखें कंपनी उम्मीदों पर खरी उतरी है। आ, मुनाफा आया है करीब चार हज़ार एक सौ इक्यानवे करोड़, बारह परसेंट तक का इजाफा देखने को मिला है। चार हज़ार एक सौ पचास करोड़ का अनुमान था, उससे कहीं बेहतर सत्रह परसेंट तक की बढ़त रेवेन्यू में पंद्रह पाँच सौ इकतीस, यहाँ पर पंद्रह एक सौ के आसपास का अनुमान था, तो यह भी एक बीट है। एबिटा लेवल पर भी आप देखिएगा पांच हज़ार दो सौ चौबीस करोड़ का आंकड़ा ठीक अनुमान को मीट करता हुआ। मार्जिन्स कंपनी के स्टेबल रहे हैं, डिक्लाइन नहीं हुए हैं, वो एक पॉजिटिव है। तैंतीस पॉइंट सेवन परसेंट के आसपास अनचेंज मार्जिन है। अनुमान था थोड़ा सा इंप्रूव होगा मार्जिन, लेकिन मेंटेन किया वही काफी है। अब ब्रेकअप ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आ, सबसे पहले इनके सिगरेट बिजनेस पर आते हैं। सिगरेट में जो रेवेन्यू ग्रोथ है वो तकरीबन दस परसेंट की है, नाइन टू टेन इलेवन परसेंट का अनुमान था। वॉल्यूम ग्रोथ ठीक नाइन परसेंट पर आई है, एट टू टेन परसेंट तक का अनुमान वहां पर था। कंपनी ने कहा है कि एच टू में यानी कि सेकेंड दूसरी छमाही में एफ आई ट्वेंटी टू की दरअसल वॉल्यूम्स में अच्छा खासा पिकअप देखने को मिला। एफ एम सी जी बिजनेस में बारह परसेंट का इजाफा रेवेन्यू में एफ आई ट्वेंटी के क्यू फोर के मुकाबले तीस परसेंट ज्यादा बढ़ा है, तो प्री कोविड नंबर्स के बियॉन्ड नंबर्स देखने को मिल रहे हैं। अच्छा परफॉर्मेंस, मार्जिन नाइन परसेंट पर कायम है। यहाँ पर भी डिस्क्रिशनरी स्पेंड अच्छा खासा है, स्टेपल कन्वीनियंस फूड का जो स्पेंड है वो स्टेबल रहा है। होटल सेक्टर का रेवेन्यू पैंतीस परसेंट बढ़कर तीन सौ नब्बे करोड़ पर आया। एवरेज रूम रेट्स में सीक्वेंशियल इंप्रूवमेंट देखने को मिला है, वो अच्छा संकेत है। एग्री बिजनेस में उनतीस परसेंट तक की ग्रोथ है। यहां पर ग्रोथ आई है क्योंकि गेहूं चावल के बिजनेस में इजाफा और इनके लीफ टोबैको एक्सपोर्ट्स में इजाफा देखने को मिला है। वॉल्यूम दरअसल लीफ टोबैको बिजनेस में ही सबसे ज्यादा देखने को मिली है और पेपर बिजनेस भी आ, अच्छा खासा परफॉर्म कर रहा है। करीब करीब बत्तीस परसेंट तक की रेवेन्यू ग्रोथ देखने को मिली है। हायर वॉल्यूम और रियलाइजेशन दोनों का फायदा कंपनी के हाथ लगा है और कंपनी बेसिकली कह रही है पेपर बिजनेस के अक्रॉस सेगमेंट्स में डिमांड जो है वो अच्छी खासी रिवाइव होती हुई दिखाई दे रही है। इधर मार्जिन एक्सपेंशन भी अच्छा खासा हुआ है।
ये रहा, तो ITC हर पैमाने पे नंबर्स अच्छे। ये लीफ टोबैको मतलब बीड़ी पत्ती, अभी लीफ टोबैको इज्जतदार नाम समझ में नहीं आया, थोड़ी बार क्लिक हुआ रही तो बीड़ी पत्ती की बात हो रही है।
बीड़ी पत्ती
तो सब वर्टिकल्स में बेहतर परफॉर्म करता हुआ ITC. ब्रोकरेजेस कैसे लेनी है इन नंबर्स को, उसके बाद इस पे एक फंडामेंटल और टेक्निकल एस्पेक्ट आगे लेकर भी आऊंगा, क्योंकि आज का सबसे इंपॉर्टेंट स्टॉक रिएक्शन आपकी स्क्रीन पर है।
कहते हैं ब्रोकरेज को पसंद आ रहे हैं नंबर्स क्या?
तो Ashish, volume growth wise numbers in line expectations के हिसाब से हैं, लेकिन जो एफएमसीजी और सिगरेट बिजनेस है उसकी प्रॉफिटेबिलिटी अच्छी आई है। होटल्स की थोड़ी एक्सपेक्टेशन से कमजोर आई है, लेकिन अक्रॉस द बोर्ड आपने अपग्रेड्स देखे हैं टारगेट प्राइसेस में। अगर आप जेपी मॉर्गन की बात करें या जेफरीज की बात करें, टारगेट बिल्कुल ही तीन सौ पाँच रुपए है और मॉर्गन स्टैनली का भी ओवरवेट है, टारगेट 293। अगर हम जेपी मॉर्गन की स्पेसिफिकली बात करें तो इन्होंने पाँच परसेंट से एफ वाई ट्वेंटी फोर की ईपीएस का अनुमान अपना बढ़ाया है। मॉर्गन स्टैनली का मानना यह है कि होटल कारोबार आगे चलते हुए काफी अच्छी तरीके से परफॉर्म कर सकता है, तो वहां एक आपको टेलविंड आता हुआ दिखाई देगा। और जेफरीज का मानना यह है कि जब पूरे एफएमसीजी पैक में मार्जिन प्रेशर दिखाई दे रहा है, आईटीसी के नतीजे काफी स्टेबल हैं और बेहतरीन हैं मार्जिन फ्रंट पे। इनफैक्ट सिगरेट वॉल्यूम ग्रोथ जो नौ परसेंट का आया है वो भी उनको इंप्रेसिव लगता है, हालांकि वो इनलाइन है एक्सपेक्टेशंस के, लेकिन फिर भी ये एनवायरनमेंट में काफी रेजिलियंस दिखाता हुआ आईटीसी का ओवरऑल सिगरेट पैक और एफएमसीजी पैक।
जी हाँ, सिगरेट अगर आप देखें और एफएमसीजी और होटल कारोबार को लेकर आपने टिप्पणियां सुनी, याद रखिएगा आईटीसी जो यतिन ने अभी अगर आप देखें टारगेट्स दिखाए, जरा प्लीज टारगेट्स की प्लेट लेके आइए। अगर मैं इनको एक औसत एवरेज में, मतलब एवरेज टारगेट में कन्वर्ट करूं तो 295 से 310 की ट्रेजेक्ट्री खुलती है। मानस, ये वो ट्रेजेक्ट्री है। आई थिंक अगर आप बीते एक साल में अगर आप देखें और दो साल में लेके आईटीसी को बैठे हैं तो आपका मेरे ख्याल से एवरेज प्राइस दो सौ रुपये के आसपास आता हुआ है, दो सौ दस, दो सौ बीस के आसपास। अब 310 के टारगेट्स आ रहे हैं। 310 यानी आईटीसी के करियर का सेकंड बेस्ट जोन, जो कि इसने अगस्त 2018 से लेकर मार्च 2080 के बीच में रिगेन किया था। आ, अगर ये आज या कल में 270 के क्लस्टर को पार कर दे, जो कि आई थिंक इस फ्लैग का हाई भी है मानस, तो 310 की पॉसिबिलिटी कितनी बन रही है अपनी ट्रेड पोजीशंस पे और इन्वेस्टमेंट पोजीशंस पे आपका व्यू क्या है?
देखिए, पोजिशनल बेसिस पे तो बिल्कुल खरीदारी के मौके अभी भी हैं, क्योंकि ये फ्लैग पैटर्न का ब्रेकआउट तो ऑलरेडी आ चुका है। कल कल हमने जो, जो अगर हम ट्रेंड लाइन बनाएंगे तो उसका ब्रेकआउट ऑलरेडी देख लिया है, जो अगर फ्लैग पैटर्न के अपर बैंड को बनाएंगे तो। तो मेरा समझना है कि फ्लैग पैटर्न का ब्रेकआउट ऑलरेडी हो चुका है, खरीदारी बिल्कुल करनी चाहिए। फ्लैग पोल बहुत बड़ा था, दो सौ आठ रुपए से लेकर दो सौ सत्तर, दो सौ पचहत्तर रुपए के आसपास तक था, तो उस तरह का मूव आपको देखने को मिल सकता है। जो टेक्निकल टारगेट है वो तीन सौ बीस रुपए के आसपास के आते हैं पोजिशनल बेसिस पे, इसलिए बिल्कुल इन्वेस्टमेंट की अपॉर्चुनिटी अभी भी है। टू हंड्रेड, टू हंड्रेड फिफ्टी के नीचे स्टॉप लॉस रख के खरीदारी करिए तीन सौ बीस रुपए के टारगेट के लिए।
ओके, आईटीसी शरद जी, बहुत संक्षेप में आपका व्यू आईटीसी पर 266 के प्राइस में इस वक्त अगर आप देखें पूरे एफएमसीजी बास्केट में कहीं भी रत्ती भर प्राइस स्टेबिलिटी नहीं है, स्ट्रक्चरल डैमेजेस हैं। आपके अनुसार आपका व्यू आईटीसी पर इन नंबर्स के साथ संक्षेप में?
जी, हम तो बुलिश व्यू ही रखते हैं। मुझे लगता है पूरे स्पेस में सबसे डिसेंट वैल्यूएशंस पे आईटीसी ट्रेड कर रहा है और नंबर्स भी अक्रॉस सेगमेंट्स भी बीट हैं। तो मुझे लगता है अगर आप एक साल फॉरवर्ड पे 25 टाइम वैल्यूएशन भी पकड़ते हैं तो 335 340 के लक्ष्य आते हैं हमारे।
ठीक बात है भाई, वैल्यूएशंस के वाइज तो कोई इशू ही नहीं है। सारे एफएमसीजी पैक में अगर एफएमसीजी कैटेगराइज कर रहे हैं तो सबसे सस्ता आपको, सबसे सस्ता ये और रुचि सोया आजकल टसल में <laughs> डिबेट चलता रहता है, लेकिन ठीक है। उस स्टॉक पे भी कल बाबा आए थे चैनल पे, आपने देखा था साढ़े नौ परसेंट दस परसेंट का उछाल रुचि सोया के स्टॉक में उस आवाज के इंटरेक्शन के बाद, दिन के हाई पे जाकर रुचि सोया बंद होता हुआ नजर आया। तो रखेंगे इन सब स्टॉक रडार पे, इस पे बातचीत होगी और अवस्थी साहब से भी जानेंगे इस स्टॉक पे कोई उनका व्यू बनता है नहीं बनता है। लेकिन कल नंबर्स कई सारे थे, एक तो आईटीसी निफ्टी का कॉन्स्टिट्यूएंट, इसके अलावा वायदा बाजार के तीन और नंबर्स बाजार बंद होने के बाद आए थे। अच्छा एक चीज और, ऊपर स्क्रीन पे आप देख रहे हैं स्टॉक्स टू वॉच, जितने इंपॉर्टेंट स्टॉक्स news डिस्कस हो रहे हैं वो सारे।